साथियों, हेल्थ सेक्टर में भारत जमीनी स्तर पर बड़े परिवर्तन की ओर बढ़ रहा है। अगर 2020 health challenges का साल था तो 2021 हेल्थ सॉल्यूशंस का साल होने वाला है। 2021 में विश्व स्वास्थ्य को लेकर से और ज्यादा जागरूक होकर समाधानों की तरफ बढ़ेगा। भारत ने भी जिस तरह 2020 में health challenges में से निपटने में अपना योगदान दिया है, वो दुनिया ने देखा है। मैंने शुरू में इनका जिक्र भी किया है। साथियों, भारत के ये योगदान 2021 में हेल्थ सॉल्यूशंस के लिए, सॉल्यूशंस की स्केलिंग के लिए महत्वपूर्ण होने वाला है। भारत फ्यूचर ऑफ हेल्थ और हेल्थ ऑफ फ्यूचर दोनों में ही सबसे महत्वपूर्ण रोल निभाने जा रहा है। जहां दुनिया को कॉम्पिटेंट मेडिकल प्रोफेशनल्स भी मिलेंगे, उनका सेवा भाव भी मिलेगा। यहां दुनिया को मास इम्यूनाइजेशन का एक्सपीरियंस भी मिलेगा और एक्सपर्टाइज भी मिलेगी। यहां दुनिया को हेल्थ सॉल्यूशंस और टेक्नोलॉजी को इंटीग्रेट करने वाले स्टार्टअप्स और स्टार्टअप इकोसिस्टम भी मिलेगा। ये स्टार्टअप्स health care को एक्सेसिबल भी बना रहे हैं और हेल्थ आउटकम्स को इंप्रूव भी कर रहे हैं। साथियों, आज हम सब ये देख रहे हैं कि बीमारियां अब कैसे ग्लोबलाइज हो रही है। इसलिए ये समय की और ये समय है कि हेल्थ सॉल्यूशंस भी ग्लोबलाइज हो, दुनिया एक साथ आकर प्रयास करे, रिस्पॉन्ड करे। आज अलग थलग प्रयास, साइलोज में काम करना, ये रास्ता काम आने वाला नहीं है। रास्ता है सबको साथ लेकर चलना, सबके लिए सोचना। और भारत आज एक ऐसा ग्लोबल प्लेयर है जिसने ये करके दिखाया है। भारत ने डिमांड के मुताबिक एडप्ट, इवॉल्व एंड एक्सपांड करने की अपनी क्षमता को साबित किया है। हम दुनिया के साथ आगे बढ़े, कलेक्टिव एफर्ट्स में वैल्यू एडिशन किया और हर चीज से ऊपर उठकर हमने सिर्फ और सिर्फ मानवता को केंद्र में रखा, मानवता की सेवा की। आज भारत के पास क्षमता भी है और सेवा की भावना भी है। इसलिए भारत ग्लोबल हेल्थ का नर्व सेंटर बनकर उभरा है। 2021 में हमें भारत की इस भूमिका को और मजबूत करना है।